हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है DL4STUDY में। देखिए, प्रारंभिक स्कूलों के लिए चयनित अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट नहीं मिलने का मामला। अभी रिसेंटली हाल ही में ऐसा हुआ है कि कुछ विद्यार्थियों का चयन दूसरे स्टेट में हो गया है शिक्षकों में, तो उन लोगों को सर्टिफिकेट की अति आवश्यकता है और अति आवश्यकता है इस रूप में क्या बिहार सरकार के द्वारा किया गया है, क्या किया गया आप लोगों को पता होगा। पता ये है कि उसने क्या किया है, जितना भी नियोजन हुआ है उस लोग का सर्टिफिकेट, ठीक है, वो सर्टिफिकेट जो है क्या किया है विभाग ने अपने तरफ से जो है उसे जब्ती के रूप में रख लिया है। ना ही नियोजन दे रहा है और ना ही सर्टिफिकेट दे रहा है। जिन लोगों का चयन दूसरे स्टेट में हो रहा है उन लोगों का चयन अब नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसके पास सर्टिफिकेट नहीं रहने के मामला ये सामने हो रहा है। ना तो बिहार में नौकरी देगी, ना तो दूसरे जगह नौकरी होने देगी। तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। हमारे पास तीन चार न्यूज़ है, हम आपको धीरे धीरे करके सारी न्यूज़ का मामला बताएंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। क्या करिएगा, सब्सक्राइब, ताकि जितना भी अपडेट्स हो आप तक पहुंचेगा। देखिए दोस्तों, हम बारीकी से इस न्यूज़ को आपको बताते हैं। इसमें मेन मामला यहाँ से है। मामला क्या है देखते हैं। प्रारंभिक स्कूलों के चयनित अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट नहीं मिलने का मामला, तो उसका सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा है। इसमें आरोप लगाया है कि ज्वाइनिंग भी नहीं मिल रही है और न ही सर्टिफिकेट, तो ये तो बात सही है। और एक इधर हेडलाइन है, विभाग बोला सर्टिफिकेट ले ले पर दूसरे नियोजन में प्रयोग न करे, ये भी हो सकता है, सही बात है। तो ज्वाइनिंग का मामला हम पढ़ते हैं। ज्वाइनिंग का मामला ये कह रहा है कि देखिए, इसमें कह रहा है कि राज्य के प्रारंभिक स्कूलों के चयनित अभ्यर्थियों के शैक्षणिक और प्रशासनिक संबंधी सभी मूल प्रमाण पत्र जब्त है। चयनित अभ्यर्थियों का आरोप है कि चयन तीन माह पहले हो चुका है, लेकिन अभी तक ज्वाइनिंग नहीं दी गई है, न ही मूल सर्टिफिकेट वापस किए जा रहे हैं। इस कारण दूसरी जगह नौकरी का मौका भी छूट रहा है। ठीक है, इतना ही नहीं, इतना ही नहीं कह रहा है, हुआ है, इतना ही नहीं हुआ है क्योंकि बहुत सारे बच्चे का ज्वाइनिंग वहाँ दूसरे स्टेट में हो पा रहा है, लेकिन यहाँ पे ज्वाइनिंग नहीं हो पा रहा है, बेरोजगार बैठा हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे एक दूसरा मामला ये है, विभाग बोल रहा है सर्टिफिकेट ले ले पर दूसरे नियोजन में प्रयोग ना करें। देखिए यहाँ कह रहा है शिक्षा विभाग ने कहा सर्टिफिकेट ले ले लेने का पात्रता नहीं जाएगी। देखिए पहला केस, दूसरा केस और तीसरा और चौथा केस, चार केस है। विष्णु कुमार पांडे का चयन जमुई के गिद्वार प्रखंड में हुआ। मूल सर्टिफिकेट नहीं होने के कारण झारखंड में झारखंड में झारखंड में शिक्षक बनने से वंचित रह गए। यूपी शिक्षक बहाली में भी शामिल नहीं हो सका। ठीक है, केस दो कह रहा है कि अंकित कुमार गया के शेरघाटी प्रखंड के बार पंचायत शिक्षक में चयनित हुए हैं। इनका चयन गुवाहाटी के नवोदय विद्यालय में चुने गए, लेकिन सर्टिफिकेट नहीं मिलने के बाद ज्वाइनिंग नहीं हो पाए। तीसरा केस कह रहा है दिवाकर कुमार का है, अररिया में चयनित हुआ है। उनका दिल्ली के अतिथि शिक्षक में चयन हुआ, लेकिन उसका भी सर्टिफिकेट नहीं मिलने के कारण वहाँ ये ज्वाइन नहीं कर पाए। फिर अमित ठाकुर समस्तीपुर के शिवाजी नगर प्रखंड से शिक्षक पद का चयन हुआ। सभी सर्टिफिकेट जब्त के कारण दिल्ली अतिथि शिक्षक में वो नहीं ज्वाइन कर पाए। चयन अब चयनित अभ्यर्थी चाहे तो मूल सर्टिफिकेट वापस ले ले। सर्टिफिकेट वापस लेने वाले अभ्यर्थियों की चयन पात्रता समाप्त नहीं होगी, लेकिन पंचायत चुनाव के बाद नियोजन इकाई की काउंसलिंग में शामिल नहीं हो सकते। शामिल होने की स्थिति में ही पात्रता समाप्त हो जाएगी, यह संजय कुमार के द्वारा कहा जा रहा है। नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षकों की होनी है बहाली। प्राथमिक शिक्षक नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षकों की बहाली के लिए दो चरण में अड़तीस हज़ार चौदह अभ्यर्थियों का चयन है। बिहार प्रारंभिक शिक्षक अभ्यर्थी संघ के सौरभ कुमार बताते हैं कि सरकार चयनित अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग की तिथि भी नहीं बता रही है और न ही मूल प्रमाण पत्र वापस कर रही है। इस कारण हमें चयनित साथी बेरोजगार झेल रहे हैं, उनका शिक्षक संस्थाओं का नामांकन भी वंचित रह रहे हैं। उसके बाद दूसरा न्यूज कह रहा है, दूसरा न्यूज कह रहा है कि प्रत्येक शुक्रवार को ईओ कार्यालय में जनता दरबार। देखिए ईओ कार्यालय में क्या होगा, जनता दरबार लगेंगे। मुख्य न्यूज है, जिला शिक्षा अधिकारी अमित कुमार ने निर्णय लिया कि प्रत्येक शुक्रवार को कार्यालय में जनता दरबार लगाया जाएगा। डीओ के जनता दरबार में जिला कार्यक्रम अधिकारी स्थापना एवं का जिला कार्यक्रम अधिकारी समग्र शिक्षा सहित अन्य अधिकारी भी शामिल होंगे। तो ये अच्छी बात है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज कह रहा है कि बक्सर के डीओ सहित बहत्तर शिक्षकों के खिलाफ एफआईआर का आदेश, ठीक है। ये बहत्तर शिक्षकों के इतना मामला सामने है। देखिए न्यूज कह रहा है the prevention of corruption act के तहत दोषी मानते हुए शिक्षा विभाग ने उठाया सख्त कदम। निगरानी की जांच के लिए आरोप सहित साबित हुए, ठीक है। निगरानी में जांच के लिए साबित हुए हैं। इसमें विशेष फैक्ट ये है कि निगरानी ने फर्जी फोल्डर के मामले में जांच के दौरान अब तक 1600 से अधिक फर्जी दस्तावेज जमा करने वाले शिक्षकों की प्राथमिकता दर्ज कराए। दूसरा मामला है कि तीन लाख से अधिक फोल्डरों की चल रही है जांच। तीसरा मामला ये कह रहा है कि नब्बे हज़ार से अधिक ऐसे शिक्षकों की विशेष जांच ऑनलाइन की जा रही है जिन्हें पाँच साल में भी एक भी फोल्डर जमा नहीं किए जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए मामला ये है, शिक्षा विभाग ने बक्सर के डीईओ अमर भूषण के खिलाफ प्राथमिकता दर्ज कराने की अनुमति दी है। साथ ही उन बहत्तर आपत शिक्षकों के खिलाफ भी प्राथमिकता दर्ज कराने का आदेश दिया है। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक बक्सर के डीईओ अमर भूषण ने सुपौल में कार्यक्रम पदाधिकारी डीपीओ रहते हुए बहत्तर शिक्षकों के पद स्थापन कराते हुए उन्हें कराते हुए उन्हें वेतन भुगतान किया। इन मामले में शिकायत दर्ज हुई और तो मामला निगरानी विभाग के दायरे में आया। निगरानी में जांच उन पर मामले लगाए आरोप सहित साबित हुआ। निगरानी विभाग ने इस मामले में प्राथमिकता दर्ज करने की अनुमति मांगी। इस आग्रह पर प्राथमिक शिक्षक निदेशक अमरेंद्र प्रताप सिंह ने सुपौल के जिला शिक्षक पदाधिकारी को अमर भूषण, ठीक है, अमर भूषण और बहत्तर अन्य आपस शिक्षकों के खिलाफ प्राथमिकता दर्ज कराने का आदेश दिया और साथ ही आदेश में आलोक में कार्रवाई करते हुए निगरानी विभाग को भी अवगत कराने को कहा। बक्सर के डीईओ अमर भूषण ने बहत्तर अपात्र शिक्षकों पर the prevention of corruption act के तहत दोषी मानते हुए प्राथमिकता दर्ज कराने का यह आदेश जारी किया है। उल्लेखनीय है कि निगरानी जांच के दौरान एक अरसे के बाद बड़े अधिकारी पर गाज गिरी। तो ये टोटल न्यूज़ था दोस्तों। अगर चैनल पे बने रहना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। देखिए ये जितना भी न्यूज़ न्यूज़ आप तक होगा वो पहुंचाएंगे और ये बहुत ही गंभीर मामला है दोस्तों कि सर्टिफिकेट नहीं रहने के वजह से दूसरे जगह भी चयन स्टूडेंट का नहीं हो रहा है। तो हम लोग को सजग होने की आवश्यकता है। देखिए नीचा में सब्सक्राइब बटन होगा रेड कलर का, आप इसका सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।